तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Hindi grammar के कुछ बेसिक टॉपिक्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर, जो आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, वो बेसिक टॉपिक है पर्यायवाची शब्द, विपरीतार्थक शब्द, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। ये छोटे छोटे टॉपिक्स है लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसीलिए इन सभी टॉपिक्स से मैं इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को इस वीडियो में कराने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को इन सभी टॉपिक्स को एक एक करके समझा देती हूँ। जब ये समझ लेंगे तो जो भी मैं अभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने जा रही हूँ ये आप लोगों के लिए एकदम आसान लगेगा और बहुत जल्द याद भी हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले समझिए कि पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं। पर्यायवाची शब्द जिसको इंग्लिश में कहा जाता है सिनोनिम। क्या कहा जाता है? सिनोनिम। आप लोग पढ़े भी होंगे, the word that has same meaning of another word is called synonym. यानी कि वैसे शब्द जिसका अर्थ, जिसका मतलब दूसरे शब्द के बिल्कुल समान हो, सेम हो, उसी को क्या कहते हैं? सिनोनिम। और हिंदी में क्या कहा जाता है? पर्यायवाची शब्द। और इसको उर्दू में पता है क्या बोला जाता है? मुतरादिफ बोला जाता है। ठीक है, वैसे शब्द जिसका अर्थ, जिसका मतलब जो है ना दूसरे शब्द के बिल्कुल समान हो, उसी को क्या कहते हैं? पर्यायवाची शब्द। जैसे कि स्त्री और नारी दोनों का मतलब एक ही है। अगर आप स्त्री बोलते हैं तो भी समझ में आएगा कि हाँ कोई औरत है, और नारी बोलते हैं तो भी समझ में आएगा कि हाँ वो कोई औरत ही है। ठीक है, तो स्त्री, नारी या फिर आप महिला भी बोल सकते हैं। देखिए तीनों का मतलब एक ही है, स्त्री, नारी, महिला, तीनों का अर्थ एक ही है, तीनों क्या एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द है। ठीक है, एक समान अर्थ रखने वाले शब्द हैं। तो एक समान अर्थ रखने वाले शब्द को हम लोग क्या कहते हैं? पर्यायवाची शब्द। जैसे कि दिन का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? दिवस। दिन को दिवस भी बोला जाता है, रात को रात्रि भी कहा जाता है, पुत्री को बेटी भी कहा जाता है, पुत्र को बेटा भी कहा जाता है। पुत्री का पर्यायवाची शब्द बेटी, पुत्र का पर्यायवाची शब्द बेटा। ठीक है, तो ये तो मैं आप लोगों को एकदम ईजी, एकदम आसान एग्जाम्पल लेकर समझाई कि पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं। लेकिन इतना आसान आप लोग को एग्जाम में नहीं पूछता है। ऐसे थोड़ा ना पूछेगा कि दिन का पर्यायवाची शब्द क्या है और ऑप्शन में दिया रहेगा दिवस, तो आप लोग लगा देंगे, टिक कर देंगे। ठीक, इतना आसान नहीं पूछता है। वो कोई ऐसा शब्द उठाएगा जिसका पर्यायवाची शब्द आप लोग को मालूम ही नहीं रहेगा। जैसे कि राजा, ठीक है, राजा का सही पर्यायवाची शब्द क्या है और ऑप्शन में दिया रहेगा नृप, हरि, मदन, ये, ठीक है, मतलब चार कोई ऑप्शन दे देगा। ठीक है, तो राजा का जो सही पर्यायवाची शब्द होता है वो होता है नृप। तो आप लोग को मालूम रहेगा तभी तो आप लोग टिक लगा कर आएंगे ना। तो इसीलिए मैं आप लोगों को पर्यायवाची शब्द के 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने जा रही हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक, उसके बाद कराऊंगी विपरीतार्थक शब्द के 25 इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो समझ लीजिए यहाँ पर विपरीतार्थक शब्द किसे कहते हैं। विपरीतार्थक शब्द को इंग्लिश में कहा जाता है एंटोनिम। आप लोग पढ़े होंगे, the word that means opposite of another word is called antonym. यानी कि वैसे शब्द, वैसा शब्द, वैसा आप बोल सकते हैं वर्ड जिसका अर्थ, जिसका मतलब दूसरे शब्द के बिल्कुल उल्टा हो, विपरीत हो, यानी कि अपोजिट हो, उसी को क्या कहते हैं? विपरीतार्थक शब्द। जैसे कि दिन का उल्टा क्या हो जाएगा? रात।
अंधेरा का तो प्रकाश, ठीक है। तो विपरीतार्थक शब्द किसे कहते हैं? अपोजिट वर्ड को। विपरीत मतलब उल्टा, इसके नाम में ही छुपा है इसका मतलब विपरीतार्थक यानी कि विपरीत अर्थ, विपरीत अर्थ रखने वाले शब्द को क्या कहते हैं? विपरीतार्थक शब्द, ठीक है। दिन का उल्टा, दिन का विपरीता, विपरीतार्थक शब्द क्या हो जाएगा? रात। अंधेरा का तो प्रकाश, ठीक है। आसमान का तो ज़मीन, कलम का तो किताब, ठीक। तो ये सब क्या है? विपरीतार्थक शब्द हैं, ठीक है। तो इसके भी मैं पच्चीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी। उसके बाद से स्त्रीलिंग और पुल्लिंग तो आप लोग जानते होंगे। स्त्रीलिंग जिससे, जिस शब्द से स्त्री जाति का होना पता चले, एक फीमेल का होना पता चले, उसे क्या कहते हैं? स्त्रीलिंग शब्द। और उसके बाद से पुल्लिंग, जिस शब्द से किसी पुरुष का होना पता चले, मेल का, तो उसे कहते हैं पुल्लिंग। जैसे कि आप बोल सकते हैं नौकर। नौकर से क्या मालूम चल रहा है कि नौकर क्या होगा? एक मेल होगा, पुरुष होगा, तो नौकर क्या हो गया? पुल्लिंग। और नौकरानी से क्या मालूम चल रहा है? ये कोई स्त्री होगी, ठीक है, कोई फीमेल होगी, तो नौकरानी क्या हो गया आप लोगों का? स्त्रीलिंग, ठीक। उसी तरह दादा, मामा, चाचा, ये सब हो गए पुल्लिंग, और दादी, मामी, चाची, ये सब क्या हो गए? स्त्रीलिंग, ठीक है। तो इस तरह क्वेश्चन पूछ देता है कि बताइए कलम क्या है, स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है। तो देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, कलम जो है ना वो हिंदी लैंग्वेज में कलम को स्त्रीलिंग माना गया है। ये मेरी कलम है, मुझे वापस करो, ऐसा आप सुने होंगे ना। तो कलम को हिंदी लैंग्वेज में, हिंदी भाषा में क्या माना गया है? स्त्रीलिंग माना गया है। लेकिन वही बात करें उर्दू लैंग्वेज में, तो कलम को उर्दू लैंग्वेज में स्त्रीलिंग नहीं बल्कि पुल्लिंग कहा जाता है, मुज़क्कर कहा जाता है। ये मेरा कलम है। ये उर्दू लैंग्वेज अलग है और हिंदी लैंग्वेज अलग है, ठीक है। तो उर्दू लैंग्वेज में कलम क्या है? मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग है, और हिंदी लैंग्वेज में कलम क्या है? स्त्रीलिंग है। ये मेरी कलम है, वापस करो, तो ये याद रखिएगा, ठीक। तो ये हो गया। अब चलिए हम लोग एक एक करके इन सभी टॉपिक्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देख लेते हैं। ध्यान से देखिएगा और हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक। तो चलिए,
हाँ, तो यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर्यायवाची शब्द का। ये जितना भी वस्तुनिष्ठ यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे एक से पच्चीस तक। देखिए यहाँ पर निर्देश में लिखा गया है कि प्रश्न एक से पच्चीस तक क्या है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है पर्यायवाची शब्द का। और प्रत्येक क्वेश्चन के साथ, प्रत्येक ऑब्जेक्टिव प्रश्न के साथ चार संभावित पर्यायवाची शब्द दिए गए हैं, यानी कि चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन में पर्यायवाची शब्द दिया गया है और आप लोग को चुनना है। मतलब ये कि क्वेश्चन में एक शब्द दे दिया गया है और इसका आप लोग को पर्यायवाची शब्द बताना है, और ऑप्शन में चार ऑप्शन दे दिए गए, यानी कि चार पर्यायवाची शब्द दे दिए गए हैं और इनमें से केवल एक शब्द ही सही है। इन चारों पर्यायवाची शब्द में से केवल एक ही शब्द सही है और सही शब्द का आप लोग को चयन करना है, यानी कि सही ऑप्शन को आप लोग को चुनना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा पर्यायवाची शब्द, कौन सा ऑप्शन सही है।
ठीक है, तो चलिए हम लोग फटाफट अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो ये है कि बादल, बादल का सही पर्यायवाची शब्द क्या होगा। और ऑप्शन में देखिए चार ऑप्शन दे दिया गया है। ऑप्शन ए में है मेघ, ऑप्शन बी में है जलधि, सी में है मघवा, डी में है अंबर। तो बादल का सही पर्यायवाची शब्द क्या होगा आप लोग जानते भी होंगे, चारों ऑप्शन में साफ साफ दिख रहा है। बादल को और किस नाम से जाना जाता है, तो मेघ के नाम से जाना जाता है। बादल बोलिए फिर मेघ बोलिए, बात तो एक ही है, क्योंकि आप लोगों को गाना सुने ना, बरसों रे मेघा मेघा, ठीक है। तो मेघा का मतलब क्या, मेघ यानी कि बादल। तो बादल या फिर मेघ दोनों क्या है, दोनों का अर्थ एक ही है। तो ये क्या हो गए, पर्यायवाची शब्द हो गए। आगे बढ़िए, दूसरा क्वेश्चन है भ्रांति। भ्रांति का सही पर्यायवाची शब्द क्या होगा। देखिए ऑप्शन ए में है संदेह, बी में है भ्रम, सी में है धोखा, डी में है संभ्रम। ठीक है, तो भ्रांति का जो सही पर्यायवाची शब्द होगा वो है संदेह, यानी कि दो का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए संदेह। भ्रांति बोलिए फिर संदेह बोलिए, बात एक ही है। ठीक, आगे बढ़िए। अब देखिए अगला शब्द है काम। काम और ब्रैकेट में है पीड़ित, यानी कि पीड़ित काम का पर्यायवाची शब्द क्या होगा। ऑप्शन में है मदन, मतंग, समर और सदन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए मदन। ठीक, आगे बढ़िए सतत। सतत और ब्रैकेट में है प्रयास। ठीक है, और सतत का मतलब होता है लगातार, आप मान सकते हैं लगातार, सतत। ठीक है, तो सतत का एक समान अर्थ रखने वाला शब्द ऑप्शन में है अव्यक्त, पावन, अनवरत और विरत। तो जो सतत का पर्यायवाची शब्द होगा वो होगा अनवरत। अनवरत बोलिए या फिर सतत बोलिए, बात एक ही है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक, अब देखिए प्रश्न पाँच है कि विकसित का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, सही पर्यायवाची शब्द। ऑप्शन में है प्रसन्न, प्रफुल्लित, उदित और फलित। विकसित का मतलब होता है कि मतलब विकसित मतलब पूरी तरीके से विकास कर लिया हो। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा प्रफुल्लित। ठीक है, आगे बढ़िए, थकान का पर्यायवाची शब्द क्या होगा। तो देखिए ऑप्शन में है विकलता, क्लिष्टता, क्लांति और क्लेश। तो थकान का सही पर्यायवाची शब्द क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी क्लांति। थकान बोलिए फिर क्लांति बोलिए, बात एक ही है। अगला शब्द है कमल। कमल का पर्यायवाची शब्द क्या होगा। देखिए ऑप्शन में है मनसीज, सरसीज, अंशसयज और स्वेदज। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो कमल का जो सही पर्यायवाची शब्द होता है वो होता है सरसीज। Option number B is your right answer. ठीक, आगे बढ़िए ईर्ष्या। ठीक, ईर्ष्या का पर्यायवाची शब्द देखिए यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है डाह, स्पर्धा, प्रतिस्पर्धा या फिर आह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी स्पर्धा। ठीक, ईर्ष्या का मतलब होता है स्पर्धा, मतलब ईर्ष्या का मतलब क्या, दूसरों की उन्नति देखकर, दूसरों की सफलता देखकर जलन करना अपने आप में के अंदर कि वो काश मुझे मिल जाता, उसका जो भी जो भी वो अचीव किया, उसके पास जो भी धन दौलत है वो सारा चीज़ मेरे पास हो जाता। इसी मतलब इसी को बोला जाता है ईर्ष्या। ठीक, ईर्ष्या जलन। ठीक, तो ईर्ष्या का क्या हो गया, स्पर्धा, ईर्ष्या बोलिए फिर स्पर्धा बोलिए, बात एक ही है। ठीक है, आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि किनारा, नदी का, नदी का किनारा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? और ऑप्शन में है शर, तीर, तुरंग और तरंग। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी तीर। नदी के किनारा का पर्यायवाची शब्द तीर। ठीक, आगे बढ़िए वृक्ष, वृक्ष का पर्यायवाची शब्द, एक समान अर्थ रखने वाला शब्द। ऑप्शन में देखिए दिया गया है गुल्म, निंग, निंगकुज और विटप और कानन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी विटप। ठीक, आगे बढ़िए लालच, लालच का पर्यायवाची शब्द, इसका तो आप लोगों को मालूम ही होगा, प्रलोभन होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक, आगे बढ़िए मेधावी, मेधावी का पर्यायवाची शब्द, एक समान अर्थ रखने वाला शब्द। देखिए ऑप्शन में दिए गए हैं विद्वान, विचारशील, प्रतिभाशाली और निष्ठावान। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्रतिभाशाली। ठीक, अगला शब्द है दोपहरी, दोपहरी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? देखिए ऑप्शन में दिया गया है मध्याह्न, अपराह्न, अवसान और वातायन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मध्याह्न, यानी कि आप दोपहरी बोलिए या फिर मध्याह्न बोलिए, बात एक ही है, दोनों का मतलब एक ही है। दोपहर का मतलब क्या है? बारह बजे का समय, ठीक है, और उसके बाद से मध्याह्न का मतलब वही दोपहर का समय। ठीक, तो ये हो गई। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, यानी कि चौदह, परिष्कृत का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए में है संस्कृत, बी में है परिचित, सी में है परिमार्जित और डी में है परिव्याप्त। ठीक, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी परिमार्जित। परिष्कृत बोलिए फिर परिमार्जित बोलिए, बात एक ही है। ठीक, आगे बढ़िए अभिष्ट, अभिष्ट का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? ऑप्शन में है काल्पनिक, कल्पित, वांछित और सुरम्य। ठीक, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वांछित। ठीक, अभिष्ट या फिर वांछित बात एक ही होता है। आगे बढ़िए हृदयग्राही, यानी कि प्राकृतिक दृश्य, हृदयग्राही का सही पर्यायवाची शब्द, तो इसका तो मतलब इसी तरह दिख जा रहा है कि सोलह का डी हो जाएगा मनोरम। ठीक है, हृदयग्राही बोलिए या फिर मनोरम बोलिए, बात एक ही है। ठीक, आगे बढ़िए पत्नी, पत्नी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? एक समान अर्थ रखने वाला शब्द, तो ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, आप लोग देख सकते हैं। ऑप्शन में है महिला, अर्धांगिनी, कामिनी और रमणी। ठीक, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, पत्नी को अर्धांगिनी बोला जाता है, ये तो बहुत ज़्यादा आसान है। ठीक है, आगे बढ़िए गंगा, गंगा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? ऑप्शन में है कालिंदी, शतदु, सुरसरिता, सुरमिता। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सुरसरिता। ठीक है, पक्षी का सही पर्यायवाची शब्द क्या होगा? गरुण, काकू, परिंदा, क्षिति। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी परिंदा। पक्षी को क्या बोला जाता है? परिंदा भी कहा जाता है, ठीक है। और उसके बाद से अरण्य, अरण्य का सही पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वन, वन को ही अरण्य कहा जाता है, ठीक। आगे बढ़िए अग्नि, ये तो बहुत ज़्यादा आसान है। अग्नि का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? एक समान अर्थ रखने वाला शब्द। तो देखिए ऑप्शन ए में है स्थिर, बी में है ज्वाला, सी में है गर्म और डी में है लाली। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा इक्कीस का? इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ज्वाला। अग्नि बोलिए फिर ज्वाला बोलिए, बात तो एक ही है, क्योंकि गर्म तो होगा नहीं, लाली तो होगा नहीं और उसके बाद से स्थिर तो होगा नहीं। तो option number B is your right answer, ठीक है। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ। अचल, अचल का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? ऑप्शन में है स्थिर, जड़, गतिहीन और जंगम। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा स्थिर, ऑप्शन नंबर ए। अचल या फिर स्थिर, बात तो एक ही, अचल मतलब जो चल ना सके, मतलब जो एक जगह स्थिर रहे, ठीक है, और स्थिर का मतलब एक जगह, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का बीस, ट्वेंटी टू का ए, ठीक है। बाईस नंबर का option number A is your right answer. आगे बढ़िए तेईस क्वेश्चन है गंगा, गंगा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? यहाँ पर देखिए ऑप्शन में दिए गए हैं सौदामिनी, भागीरथी, स्रोतस्विनी और कालिंदी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तेईस का ऑप्शन नंबर बी भागीरथी, ठीक। गंगा का भागीरथी, गंगा को भागीरथी भी बोला जाता है, ठीक। आगे बढ़िए सरोज, सरोज का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो सरोज का जो पर्यायवाची शब्द होता है ये तो बहुत ज़्यादा आसान है, अरविंद कहा जाता है, ठीक। सरोज को अरविंद भी कहा जाता है। तो option number D is your right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं जो कि लास्ट क्वेश्चन है पर्यायवाची शब्द के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है भ्रामर, भ्रामर का सही पर्यायवाची शब्द क्या होगा? ठीक है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मधुकर, ठीक। तो, तो ये हो गया पर्यायवाची शब्द का 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। अब यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है विपरीतार्थक शब्द का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न, यानी कि अपोजिट वर्ड आप लोग को बताना है। और यहाँ पर भी निर्देश देखिए दिया गया है कि प्रश्न एक से पच्चीस तक क्या है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है विपरीतार्थक शब्द के, यानी कि विपरीत अर्थ रखने वाले शब्द। अब यहाँ पर आप लोग को अपोजिट वर्ड बता, बताना है। अभी आप लोग पर्यायवाची शब्द के 25 क्वेश्चन किए, अब यहाँ से आप लोगों का स्टार्ट हो रहा है विपरीतार्थक शब्द का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि ये भी 25 है, ठीक है। और यहाँ पर भी वही निर्देश दिया गया है कि प्रत्येक के साथ चार विलोम शब्द दिए गए, यानी कि क्वेश्चन में एक शब्द दे दिया गया और इसका आप लोग को विलोम उल्टा शब्द बताना है, और चार तो ऑप्शन दे दिए गए, यानी कि चार विलोम शब्द दे दिया गया और कोई एक ही विलोम शब्द क्या है, सही है, तो आप लोग को सही विलोम शब्द यानी कि विपरीत शब्द का, यानी कि विपरीतार्थक शब्द का चयन करना है, चुनना है कि सही ऑप्शन कौन सा है, ठीक। तो देखिए जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो ये है कि शाश्वत, शाश्वत का सही विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी क्षणभंगुर।
शाश्वत को शाश्वत का उल्टा क्या हो जाएगा? क्षणभंगुर, ठीक, उल्टा यहाँ पर विपरीत बताना है तो शाश्वत का उल्टा क्षणभंगुर, ठीक है। आगे बढ़िए, दूसरा क्वेश्चन है कृत्रिम। कृत्रिम का विपरीतार्थक शब्द यानी कि विपरीत उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द कौन सा है? ऑप्शन में है प्राकृतिक, विकृत और प्रकृत और प्रकृष्ट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो का, तो इसका राइट आंसर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए प्राकृतिक। कृत्रिम मतलब इंसानों के द्वारा, इंसानों के हाथों से बनाया गया कोई भी चीज़, ठीक है। और प्राकृतिक का मतलब होता है खुदा, भगवान द्वारा बनाया गया, यानी कि मालिक द्वारा बनाया गया चीज़ को क्या कहते हैं? प्राकृतिक कहते हैं। तो ये एक दूसरे के क्या हो गए? अपोजिट हो गए। कृत्रिम कर्म जिसको मतलब इंसान ने बनाया हो और प्राकृतिक जिसको भगवान खुदा ने बनाया हो, ठीक। तो ये एक दूसरे के क्या हो गए? अपोजिट, विपरीतार्थक शब्द हैं, ठीक है। आगे बढ़िए, तीसरा क्वेश्चन है जिजीविषा का सही विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? विपरीत अर्थ रखने वाला शब्द, अपोजिट वर्ड कौन सा है? देखिए ऑप्शन में है बुभुक्षा, शुश्रूषा और जिज्ञासा और मुमुर्ना मुमूर्षा, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन का ऑप्शन नंबर डी, ठीक। ये हो गया आप लोग का option number D right answer, ठीक। आगे बढ़िए, ग्राह्य। ग्राह्य का सही विपरीतार्थक शब्द, अपोजिट वर्ड कौन सा है? ऑप्शन में है देय, अदेय, त्याज्य और अत्याज्य, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी त्याज्य। ग्राह्य का अपोजिट वर्ड उल्टा क्या होता है? त्याज्य, ठीक। आगे बढ़िए, विनीत। विनीत का विपरीतार्थक शब्द यानी कि विपरीत अर्थ रखने वाला शब्द कौन सा है? ऑप्शन में है अग्र, व्यग्र, सौम्य और उग्र। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन नंबर डी उग्र, ठीक। आगे बढ़िए, कायर। कायर का उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द कौन सा है? ऑप्शन में देखिए भय शून्य, निर्मम, साहसी और निशंक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी साहसी। कायर, कायर का उल्टा हो जाएगा साहसी, जिसके अंदर साहस हो, ठीक। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सेवन है वक्र। वक्र का विपरीतार्थक शब्द यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द कौन सा है? क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आंसर, वक्र का उल्टा रिजु, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर एट है प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष का विपरीत अर्थ रखने वाला शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए में है प्रमाण, बी में है परोक्ष, सी में है अपरोक्ष और डी में है उल्टा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर बी परोक्ष। प्रत्यक्ष का विपरीत अर्थ रखने वाला शब्द है परोक्ष, ठीक। आगे बढ़िए, उदार। उदार का विपरीत अर्थ रखने वाला शब्द कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कठोर, ठीक। आगे बढ़िए फटाफट, क्वेश्चन नंबर दस है हर्ष। हर्ष का सही विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? तो इसका तो बहुत ज़्यादा आसान है, ऑप्शन नंबर सी विषाद, ठीक। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि कुटिल। कुटिल का सही विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए में है सज्जन, बी में है कोमल, सी में है सरल और डी में है सहज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सरल, कुटिल का सरल। ठीक, आगे बढ़िए मिथ्या। मिथ्या का सही विपरीतार्थक शब्द हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी सत्य। मिथ्या का उल्टा सत्य। ठीक है, सत्य। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, एक मिनट, हाँ, उद्धत। ठीक है, उद्धत का सही विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? वो है ऑप्शन नंबर बी विनीत। ठीक, आगे बढ़िए गृहस्थ का उल्टा शब्द, उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द है ऑप्शन नंबर डी सन्यासी। गृहस्थ का उल्टा सन्यासी। आगे बढ़िए रंक का उल्टा शब्द कौन सा है, उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द, तो इसका तो आप लोग को मालूम ही होगा, रंक यानी कि रंग का उल्टा धनवान। ठीक है, आगे बढ़िए अर्थ। अर्थ, अर्थ का उल्टा क्या होगा? ऑप्शन ए में है सार्थ, बी में है व्यर्थ, सी में अनर्थ और डी में अपर अपदर्थ। ठीक, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा सिक्सटीन का ऑप्शन नंबर सी अनर्थ। अर्थ का मतलब जिसका अर्थ हो, जिसका कोई मतलब हो, और अनर्थ मतलब जिसका कोई मतलब ना हो, तो अर्थ का उल्टा क्या हो गया? अनर्थ। ठीक है, आगे बढ़िए विस्तार। विस्तार का उल्टा शब्द कौन सा है? तो विस्तार का जो उल्टा शब्द है वो है संक्षेप। विस्तार का मतलब एकदम एक्सप्लेन करके बताना, एकदम लंबा चौड़ा, और संक्षेप का मतलब एकदम शॉर्टकट। ठीक, तो विस्तार का उल्टा संक्षेप। आगे बढ़िए जीवन। जीवन का विपरीतार्थक शब्द है कौन सा? ऑप्शन नंबर सी मरण। ये तो बहुत ज़्यादा आसान है, जीवन का मरण, जीवन का उल्टा मरण। ठीक, आगे बढ़िए प्राचीन। प्राचीन का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? देखिए ऑप्शन में है अव अर्वाचीन, समीचीन, युगीन और वर्तमान। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा उन्नीस का? ऑप्शन नंबर ए अर्वाचीन। ठीक, आगे बढ़िए शीतल। शीतल का उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द कौन सा है? तो वो है दाहक। Option number A is your right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। देखिए उपेक्षा। उपेक्षा का उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द कौन सा है, यानी कि विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? तो वो है ऑप्शन नंबर बी। ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, अपेक्षा। उपेक्षा का अपेक्षा। ठीक है, आगे बढ़िए ट्वेंटी टू क्वेश्चन है विकास। विकास का सही विपरीतार्थक शब्द कौन सा है आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है परिहास, बी में है विनाश, सी में है हरास, ठीक है, और डी में है उल्लास। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। ठीक, विकास यानी कि डेवलप करना और हरास मतलब सब कुछ खोते जाना, हरास करते जाना। ठीक है, तो विकास का उल्टा हरास हो गया। ठीक, आगे बढ़िए स्वाधीनता। स्वाधीनता का विपरीत अर्थ रखने वाला शब्द, अपोजिट वर्ड कौन सा है? ऑप्शन में देखिए परतंत्रता, परवशता, निर्बंधता और पराधीनता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पराधीनता। स्वाधीनता का उल्टा पराधीनता। ठीक, आगे बढ़िए अनायास। अनायास का विपरीतार्थक यानी कि अपोजिट वर्ड कौन सा है आप लोग को बताना है। देखिए ऑप्शन में है सायास, प्रयास और विपर्यास और आभास। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सायास। ठीक, आगे बढ़िए, लास्ट क्वेश्चन है विपरीतार्थक शब्द का उन्मूलन। उन्मूल उन्मूलन का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है, अपोजिट वर्ड। और ऑप्शन में है विन्मूलन, रोपण और सन्मूलन और अपेक्षा। तो चारों में से बताइए फटाफट कौन सा होगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो है वो होगा रोपण, ऑप्शन नंबर बी। उन्मूलन का विपरीतार्थक शब्द है रोपण। ठीक, तो ये हो गया आप लोगों का अपोजिट वर्ड के 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि विपरीतार्थक शब्द के 25 वस्तुनिष्ठ प्रश्न। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अब आगे समझते हैं लिंग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि स्त्रीलिंग और पुल्लिंग से मैं आप लोग को 10-10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी। देखिए यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किसका, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग का। तो देखिए यहाँ पर निर्देश में ऑलरेडी लिखा गया है कि प्रश्न एक से लेकर दस तक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जिसमें आप लोग को पुल्लिंग शब्द को चुनना है। पुल्लिंग शब्द किसे कहते हैं, जिस शब्द से किसी पुरुष यानी कि मेल होने का पता चले उसी को कहते हैं पुल्लिंग। तो दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जिसमें आप लोग को चार ऑप्शन दिया गया है और चारों में से बताना है कि कौन पुल्लिंग शब्द है जिससे किसी पुरुष जाति का होना पता चल रहा है। इसी तरह हम लोग दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे जिसमें आप लोग को चुनना होगा कि उसमें कौन स्त्रीलिंग शब्द है। यहाँ पर आप लोग को चारों में चूज़ करना है कि कौन चारों में से पुल्लिंग शब्द है, लेकिन जो हम लोग नेक्स्ट दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे उसमें हम लोगों को स्त्रीलिंग को चुनना होगा। ठीक, तो फिलहाल देखिए यहाँ पर जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो ये है कि दही, कोयल, मुर्गी और हवा, इन चारों ऑप्शन में से कौन पुल्लिंग शब्द है यानी कि जिससे पुरुष जाति का होना पता चल रहा हो। ठीक, तो आप लोग सबसे पहले इन सभी शब्दों को ना वाक्य मिलाकर देखिए, सेंटेंस मिलाकर देखिए। दही को आप लोग कैसे बोलते हैं, दही मीठा नहीं है खट्टा है, दही खट्टा है, यानी कि इसका मतलब दही क्या है, पुल्लिंग है। ठीक, उसके बाद से कोयल को भी देख लीजिए, कोयल की बोली मीठी होती है। ठीक है, तो कोयल की बोली मीठी होती है यानी कि कोयल क्या है, स्त्रीलिंग है। तो ऑप्शन नंबर बी तो होगा नहीं, सी तो होगा नहीं। मुर्गी अंडे देती है, ठीक, मुर्गा रहता तब ये पुल्लिंग हो जाता, लेकिन यहाँ पर मुर्गी अंडे देती है, इससे क्या मालूम चल रहा है मुर्गी क्या है, स्त्रीलिंग है, तो ये भी नहीं होगा। हवा बह रही है, ये भी स्त्रीलिंग है, ये भी नहीं होगा। ठीक, तो option number A is your right answer, क्योंकि इससे मालूम चल रहा है कि दही खट्टा है यानी कि दही क्या है, पुल्लिंग है। ठीक, बाकी ये तीनों क्या है, स्त्रीलिंग है। ठीक, तो ये पुल्लिंग नहीं है, बाकी तीन ऑप्शन कट जाएंगे और option number A is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए। देखिए अगला क्वेश्चन है हाथी, पेंसिल, धेनु और कांता, इन चारों में पुल्लिंग शब्द कौन सा है जिससे किसी मेल यानी कि पुरुष जाति का होना पता चल रहा हो। तो देखिए हाथी पहले ही, मतलब देखिए पहले ही ऑप्शन में है हाथी, हाथी क्या है, पुल्लिंग है, हथनी रहती तभी तो ये स्त्रीलिंग होती। तो यहाँ पर आप लोगों को पुल्लिंग शब्द ही ना चूज़ करना है, तो पुल्लिंग क्या हो गया, हाथी, तो हाथी option number A is your right answer. आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर थ्री है शिक्षा, शिष्य और पाठशाला और शिक्षक, इन चारों ऑप्शन में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है जिससे किसी मेल का पता चल रहा हो, पुरुष जाति का पता चल रहा हो। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा, ऑप्शन नंबर डी शिक्षक, क्योंकि शिक्षा तो होता होगा नहीं, शिक्षा लेनी चाहिए, ये क्या है, शिक्षा स्त्रीलिंग है। तो इसका तीन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी शिक्षक। ठीक, आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर है कि केवड़ा, नाक और विनय आँख, इन चारों ऑप्शन में से कौन पुल्लिंग है जिससे किसी मेल का पता चल रहा हो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए केवड़ा। ठीक है, केवड़ा ही क्या है, पुल्लिंग है। Next question Nalini, option number A में क्या है, नलिनी, जलज, मलयज, शिखा, इन चारों ऑप्शन में से कौन पुल्लिंग है जिससे किसी मेल यानी कि पुरुष जाति का होना पता चल रहा हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जलज। ठीक है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है जय, उत्कोच, सहायता और गोद, इन चारों में से कौन ऑप्शन जो है वो पुल्लिंग है, कौन सा शब्द पुल्लिंग है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उत्कोच, उत्कोच, उत्कोच। ठीक है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर सेवन है अनुग्रह, दया, माया और कृपा, इन चारों में कौन सा शब्द पुल्लिंग शब्द है। ठीक, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अनुग्रह। ठीक है, आगे बढ़िए, क्योंकि दया तो होगा नहीं, माया भी नहीं होगा, दया कीजिए, ठीक है, दया कर देनी चाहिए, तो दया क्या स्त्रीलिंग है, माया भी स्त्रीलिंग है, कृपा भी स्त्रीलिंग है, तो पुल्लिंग कौन हो जाएगा, अनुग्रह, तो इसीलिए सात का ऑप्शन नंबर ए। ठीक, आगे बढ़िए, आठ में है, क्वेश्चन नंबर आठ में वायु, रज्जु, रचना और घटना, इन चारों में से कौन पुल्लिंग शब्द है आप लोगों को बताना है। ठीक, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी रज्जु। ठीक है, आगे बढ़िए, वायु तो होगा नहीं, वायु मतलब वायु और हवा बात तो एक ही है ना, तो वायु यानी कि हवा बह रही है तो ये तो वायु होगा नहीं, रचना भी नहीं होगा, रचना करनी चाहिए, घटना भी नहीं होगा, घटना घट गई, ये स्त्रीलिंग है, तो पुल्लिंग कौन है, रज्जु। ठीक, आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि रेणु, प्रहार, वेदना और प्रस्तावना, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन जो है वो पुल्लिंग है। ठीक, तो आप लोगों को बताना है, बताइए फटाफट नाइन का कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर बी प्रहार। ठीक, प्रहार जो है ना वो पुल्लिंग शब्द है। ठीक है, प्रहार करो, ऐसे सुने होंगे ना आप लोग। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर लास्ट यानी कि दस है, लास्ट क्वेश्चन है। ठीक है, पुल्लिंग शब्द का, अचला, अश्रु, मेरु और मृत्यु, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन यानी कि कौन सा शब्द पुल्लिंग है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है कौन सा, ऑप्शन नंबर सी मेरु। मेरु एक पुल्लिंग शब्द है, बाकी सब क्या है, स्त्रीलिंग है। तो ये कर लिए हम लोग दस पुल्लिंग के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। अब यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है कौन सा, स्त्रीलिंग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। यहाँ से देखिए ग्यारह से लेकर बीस तक क्या है, स्त्रीलिंग आप लोगों को चुनना है। ठीक, इन चारों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से कौन सा स्त्रीलिंग है। अभी यहाँ पर इन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आप लोग चारों ऑप्शन में से पुल्लिंग चुनना था, लेकिन अब यहाँ से आप लोग को चार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आप लोग को बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो है वो स्त्रीलिंग है, ठीक है, मतलब स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक। तो देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि हंस, उल्लू, गिद्ध और चील, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन स्त्रीलिंग है? तो फटाफट बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चील। ऑप्शन नंबर डी जो है ना, चील, ये क्या है, स्त्रीलिंग है। बाकी सब ये पुरुष है यानी कि पुल्लिंग है। हंस, उल्लू, गिद्ध, ये सब तीनों क्या है, पुल्लिंग है, लेकिन चील जो है ना वो स्त्रीलिंग है, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, भीड़, समूह, झुंड और दल, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन स्त्रीलिंग है जो कि स्त्री जाति का बोध कराता हो, मतलब जिससे स्त्री जाति का होना पता चल रहा हो, नारी का, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, भीड़ लगी हुई है। भीड़ लगा हुआ है नहीं, भीड़ लगी हुई है, ठीक, भीड़ लग गई, तो इसे क्या मालूम चल रहा है, भीड़ क्या है, स्त्रीलिंग है। तो ट्वेल्व का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि समूह तो होगा नहीं, झुंड भी नहीं होगा, दल भी नहीं होगा, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, भीड़, ठीक। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर तेरह है कि समुद्र, शरीर, झील और तालाब, इन चारों ऑप्शन में से आप लोग को बताना है कि कौन सा शब्द जो है ना, कौन सा ऑप्शन स्त्रीलिंग है जिससे स्त्री जाति का पता चल रहा हो, स्त्री जाति का होना पता चल रहा हो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, झील, ठीक। शरीर तो होगा नहीं, समुद्र भी नहीं होगा, समुद्र गहरा है, ऐसे आप लोग सुने हैं कभी कि समुद्र गहरी है? नहीं, समुद्र गहरा है, यानी कि समुद्र क्या है, पुल्लिंग है, तो ये भी नहीं होगा। शरीर भी पुल्लिंग है, ये भी नहीं होगा, ठीक। तालाब भी क्या है, ये भी पुल्लिंग है, ये भी नहीं होगा। तो स्त्रीलिंग कौन सा है, झील है, ठीक। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि चिट्ठी, पत्र, पेन, पेन और पत्ता में कौन सा शब्द जो है वो स्त्रीलिंग है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो है चिट्ठी। आप लोग गाना सुने ना, चिट्ठी आई है, आई है, चिट्ठी आई है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या, चिट्ठी आई है यानी कि चिट्ठी क्या है, स्त्रीलिंग है, जिससे स्त्री जाति का होना पता चल रहा है, ठीक है। और ऐसे आप लोग थोड़ा ना सुने हैं कि चिट्ठी आया है, चिट्ठी आई है होता है, ठीक है। तो फटाफट आगे बढ़ते हैं, एक मिनट, ये कहाँ चला गया, हाँ ये था क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। हाँ, तो इसका फोर्टीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, दूध, घी, मक्खन और मलाई, इन चारों ऑप्शन में कौन सा स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग शब्द है जिससे स्त्री जाति का होना पता चल रहा हो। तो इसका राइट आंसर बताइए फटाफट, बहुत ज़्यादा आसान है। पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी हो गया, मलाई, ठीक। मलाई क्या है, स्त्रीलिंग है। बाकी दूध भी पुल्लिंग है, ये नहीं होगा, घी भी पुल्लिंग है, मक्खन भी पुल्लिंग है, मलाई जो है वो स्त्रीलिंग है। तो option number D is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि काव्य, पोथी, पुराण ग्रंथ, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन स्त्रीलिंग है। यहाँ पर आप लोग को वही बात बताना है। सोलह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पोथी। पोथी जो है ना वो स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि टेबल लैम्प और बल्ब, बिजली, हीटर, इन चार ऑप्शन में से कौन सा जो है ना ऑप्शन स्त्रीलिंग है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिजली। बिजली चली गई, ऐसा थोड़ा ना होता है कि बिजली चला गया, नहीं, बिजली चली गई यानी कि लाइट चली गई, बिजली चली गई। तो बिजली क्या है, स्त्रीलिंग है। बाकी टेबल लैंप ये भी स्त्रीलिंग नहीं है, पुल्लिंग है। बल्ब भी, भी क्या है, ये भी पुल्लिंग है। हीटर भी पुल्लिंग है। तो बिजली क्या है, स्त्रीलिंग है। तो option number C is your right answer. आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 18 है कि लड़की, दौहिम, पुत्र, नाना, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन के स्त्रीलिंग है आप लोगों को बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लड़की। ये तो साफ साफ दिख रहा है कि लड़की क्या है, स्त्रीलिंग है। अब डायरेक्ट दिख जा रहा है लड़की, और स्त्रीलिंग किसे कहते हैं, जिससे स्त्री जाति का होना पता चल रहा हो, नारी का होता होना पता चल रहा हो। तो इसमें तो डायरेक्ट दिख रहा है लड़की, लड़की मतलब नारी। तो ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोग का राइट आंसर। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 19 है कि सुशील, सुशीला, हेमंत और चाचा, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन स्त्रीलिंग है जिससे स्त्री जाति का होना पता चल रहा हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Sushila. Sushila क्या है, एक औरत का नाम है, एक स्त्री का नाम है। तो ये क्या हो गया ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ये क्या है, एक स्त्रीलिंग शब्द है सुशीला। ठीक, ये क्या है, एक स्त्रीलिंग शब्द है। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। और देखिए लास्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी यानी कि बीस, वसंत, शरद, पावस और शिशिर में इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन स्त्रीलिंग है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, पावस। पावस जो है ना वो एक स्त्रीलिंग शब्द है। तो क्वेश्चन नंबर बीस का जो राइट आंसर होगा वो होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी।
तो ये था Hindi grammar के कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। टोटल साठ नहीं तो सत्तर, सत्तर ही होंगे, ठीक है, पच्चीस पच्चीस पचास दस साठ सत्तर, ठीक है, तो सत्तर, लगभग सत्तर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग आज के इस वीडियो में कंप्लीट कर लिए। और सोचिए एक ही वीडियो में आप लोग का Hindi grammar का चार टॉपिक कवर हो गया, चार टॉपिक कंप्लीट। अभी इस तरह Hindi grammar के ढेर सारे टॉपिक हैं जो आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हो गया समास, कारक, काल। काल से तो अब पक्का है कि पूछता है आप लोग के एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में, तो काल हो गया, वाच्य हो गया, कारक हो गया, उसके बाद से अनेक शब्द के एक शब्द, मुहावरे, तो ये सब क्या है Hindi grammar के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिससे आप लोग के एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, इसमें कोई शक नहीं है। तो हर एक टॉपिक को मैं आप लोग को एक एक करके कवर करा दूंगी, सारा बता दूंगी, ठीक है। भी आज के इस वीडियो में चार ही टॉपिक कंप्लीट किए, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को एक एक करके Hindi grammar का सारा जितना भी टॉपिक है ना, सारा का सारा कवर करा दूंगी, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। कोई भी कंफ्यूजन हो इससे रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दे, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो मेरे वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन आप लोग को दिख रहा होगा, सब्सक्राइब जरूर कर ले। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन की घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।